हेलो स्टूडेंट, ये क्लास डीआरटी फ़र्स्ट ईयर के लिए है, जिसमें अपना सब्जेक्ट है Dark रूम। आज का अपना टॉपिक है x ray film. X ray film क्या होती है? एक्सरे फिल्म आपने देखी होगी, जब अपने क्या है एक्सरे करवाने जाते हैं या फिर आपने किसी ने एक्सरे किया होगा तो जो अपने एक्सरे फिल्म काम में लेते हैं, यानी जिस पे अपना एक एक्सरे इमेज तैयार होके आता है उसी को अपने क्या बोलते हैं, एक्सरे फिल्म बोलते हैं। तो इसकी स्टडी आज अपने करेंगे। X ray film, x ray film क्या होती है? The medical x-ray film is used for capturing, displaying and storing the radiographic image. ये मेडिकल एक्सरे फिल्म क्या काम में आती है? कैप्चरिंग करने में, यानी फोटो को कैप्चर करने में, डिस्प्लेइंग इसको दिखाने में और इसको स्टोरिंग, स्टोर करने के काम में आती है। यानी अपनी जो बॉडी की इमेज होती है वही होती है बॉडी की इमेज, उसको कैप्चर करती है, डिस्प्ले करती है स्क्रीन पे, कैसे अपने बॉडी यानी बोन्स दिखाई दे रही है या जो अपन इमेज ले वो कैसे दिखाई दे रही है, और स्टोरिंग के काम आती है, यानी उसको अपने क्या स्टोर करके भी रख सकते हैं। जैसे कि आज अपन ने इमेज ले ली, कुछ टाइम बाद में अपने को इमेज देखनी है तो वो अपने वो इमेज देख सकते हैं। ये प्रोसेस रहता है एक्सरे फिल्म का। ये देखो, इसमें एक्सरे फिल्म का एक ब्लॉक डायग्राम दिखा रखा है, जिसमें सबसे ऊपर ही ऊपर क्या होता है, टॉप कोट, फिर आता है अपना इमल्सन लेयर। इमल्सन लेयर सबसे इंपॉर्टेंट होती है, इसमें क्या होते हैं, सिल्वर हेलाइड्स। फिर आती है अपनी एक एडेसिव लेयर, और जो अपना लास्ट लास्ट का पार्ट होता है उसको अपने क्या बोलते हैं, बेस। यानी इस फिल्म को सबसे पहले अपने बेस आता है, फिर एडेसिव लेयर, फिर इमल्सन लेयर और फिर टॉप कोट। ये पार्ट सबसे ऊपर में रहता है। तो ये इसका आपको डायग्राम दिखाया गया है, जैसे कि एक्सरेज आएगी तो वो आएगी और इमल्सन लेयर पे टकराएगी, जिससे इमल्सन लेयर क्या करती है, जो अपने लाइट फोटॉन्स होते हैं उनको कैप्चर करती है और इमेज को तैयार करती है। फिल्म, फिल्म को क्या अपने यानी अनएक्सपोज्ड सिल्वर हेलाइड्स को एक्सपोज्ड सिल्वर हेलाइड्स में, यानी जो अपने इस पे अनएक्सपोज्ड सिल्वर्स होते हैं उनको क्या एक्सपोज्ड सिल्वर में बदल देती है। फिर जब जब जैसे जैसे अपने डेवलपिंग करवाते हैं तो वो क्या है, अनएक्सपोज्ड मटेरियल तो वहीं रह जाता है और जो एक्सपोज्ड मटेरियल है वो वहाँ से हट जाता है, तो अपने को अच्छी इमेज दिखाई देती है।
Structure of the X-ray film. X-ray film की अपने को स्ट्रक्चर बताई गई है। X-ray film consist of four layers. X-ray film में चार लेयर्स होती है। कौन कौन सी लेयर? लेयर बेस, सबस्ट्रेटम, जिसको अपने क्या बोलते हैं, एडेसिव लेयर, इमल्शन लेयर और टॉप कोट। यानी इसमें अपने चार लेयर होगी, base, substratum, adhesive layer, emulsion और टॉप कोट। अब बात करते हैं अपने बेस की। The base is usually made up of cellulose triacetate और पॉलिस्टर। बेस किसका बना होता है अपने? सेल्यूलोज ट्राई एसिड का, एसीटेट का, जिसको अपने बोलते हैं सी टी ए, और पॉलिस्टर या फिर पॉलिस्टर का बना हुआ होगा। C T A is used up to 1924, यानी सेल्यूलोज ट्राई एसीटेट का बेस अपने कब से यूज में ले रहे हैं? 1924 से। Now polyester is used which is made up from polyethylene, यानी अब क्या है, अपने पॉलिस्टर का यूज लेते हैं जो कि किससे, किसके द्वारा बना हुआ होता है? पॉलीएथाइलिन के द्वारा, जिसको अपने क्या नाम बोल सकते हैं पॉलीएथाइलिन को? टेरेप्थलेट, टेरेप्थलेट, यानी पॉलीएथाइलिन का अपना बेस बना हुआ काम में लेते हैं अगर अपने पॉलिस्टर का बना हुआ ले रहे हैं, और सेल्यूलोज ट्राई एसीटेट का अपन 1924 से काम में ले रहे हैं। It should be sufficient soft and rigid यानी हार्ड टू अवॉइड किंकिंग। ये क्या होता है, इतना यानी सॉफ्ट होता है और हार्ड भी होता है कि इसको क्या है, बाय चांस चोट वगैरह लग जाए, यानी ऊपर से कोई भी इसके मेटल वगैरह गिर जाए तो इतनी आसानी से इस पर चोट नहीं आती है, यानी इसको मोड़ने पे टूटती नहीं है। आपने एक्सरे फिल्म में देखा है कि जो भी अपने पास एक्सरे फिल्म हो जाती है वो मुड़ जाती है, गोल भी हो जाती है, पर वो टूटती नहीं है। It should also sufficiently transparent for viewing radiograph clearly. ये क्या होती है, ट्रांसपेरेंट इमेज होती है, जिसमें अपने क्या है रेडियोग्राफ यानी जो अपनी इमेज तैयार होके आई है उसको अपने क्लियरली देख सकते हैं। यानी ये फिल्म क्या है, पूरी ट्रांसपेरेंट होती है जिसके अपने एक साइड से दूसरी साइड देख सकते हैं।
The polyester base have many advantage such as dimensional stability, optical clarity, waterproof, flexible and easily process with chemicals. जो अपना पॉलिस्टर बेस की इमेज होती है उसके बहुत सारे एडवांटेज बताए गए हैं, जैसे कि इसका डायमेंशनल स्टेबिलिटी होती है, यानी इसके डायमेंशनल वो अच्छे स्टेबल कंडीशन में होता है। ऑप्टिकल क्लियरिटी होती है, यानी इसमें जो भी इमेज है अपने को अच्छी तरह दिखाई दे जाती है। वाटर प्रूफ होती है, यानी जो अपनी इमेज एक बार तैयार हो गई तो उसके ऊपर वाटर से कोई भी फर्क नहीं आएगा, ये पूरी वाटर प्रूफ होती है। Flexible and easily process with chemicals, ये फ्लेक्सिबल होती है और इस ये अपने क्या है केमिकल प्रोसेस करवाने में बहुत ज़्यादा इजी रहती है। कौन सी? जो अपना पॉलिस्टर बेस, यानी जिस फिल्म में अपने एक्सरे फिल्म में पॉलिस्टर का बेस लगा हुआ होता है, उसमें ये सारे एडवांटेज अपने को बताए गए हैं कि वो ऑप्टिकल क्लियरिटी होती है, अच्छी तरह देख सकते हैं, डायमेंशनल स्टेबिलिटी होती है, फ्लेक्सिबल होती है, वाटरप्रूफ होता है और केमिकल प्रोसेस उसका इजीली हो जाता है। The base is generally 180 microns thick in the case of CTA and 160 microns thick in the case of polyester. जो अपने बेस होता है उसकी थिकनेस बताई गई है कितनी होती है, वन एंटी, वन एटी माइक्रोन्स। यानी जब अपनी सी टी ए की इमेज बनी हुई है सेल्यूलोज ट्राई एसीटेट की, तो उसकी थिकनेस कितनी होगी, 180 माइक्रोन्स। और जब अपनी क्या है पॉलिस्टर बेस से बनी हुई फिल्म है तो उसकी थिकनेस कितनी होगी, 160 microns. The thickness should be uniform is otherwise variance variation in the depth of emulsion layer many occurs. यानी इसकी क्या है थिकनेस होती है वो यूनिफॉर्म होती है, अदरवाइज बाय चांस इसके वेरिएशन डेप्थ हो, यानी किसी चौड़ाई कहीं से इसकी चौड़ाई ज़्यादा है कहीं से कम हो, तो इसमें क्या है इमल्सन लेयर में अच्छी तरह इमेज नहीं आ पाती, यानी अपने को इमेज भी अच्छी तरह नहीं दिखेगी। इसलिए इसकी थिकनेस क्या है पूरी यूनिफॉर्म होती है, सभी साइड से बराबर होती है। The base can either be coloured and clear, यानी विदाउट कलर। जो बेस होता है वो कई बार कलर्ड भी होता है, यानी अपने पास इमेज कलर्ड भी होती है और इमेज क्लियर भी होती है, यानी विदाउट कलर भी होती है। यानी यहाँ पे अपने दो प्रकार की इमेज का बताया गया है, कलर्ड इमेज और without colour image.
नेक्स्ट है blue based film give the following benefits. जो अपने ब्लू बेस की फ़िल्म होती है वो अपने को निम्न बेनिफिट देती है। अब देखो कौन कौन से बेनिफिट देती है। इट गिव्स प्लेजिंग इमेज, ये क्या है, जो इमेज देती है उसको अपने आराम से हैंडल कर सकते हैं, आराम से उसको देख सकते हैं, उसमें कोई भी दिक्कत नहीं आती है। It is much more restful on the viewers eye in continue viewing, यानी अगर अपने इमेज को कुछ टाइम तक लगातार देख रहे हैं, उसमें को आसानी यानी पूरी गौर से उसको देख रहे हैं तो उसमें अपने कोई भी कठिनाई फील नहीं होती है, पूरी उसको अपने रेस्टफुल आराम से देख सकते हैं। It also give high contrast, ये क्या है, ब्लू बेस की फिल्म हाई कॉन्ट्रास्ट देती है, यानी इसका कॉन्ट्रास्ट हाई होता है, इमेज इसकी अच्छी दिखाई देती है, पूरी इसकी क्लियरिटी इमेज दिखाई देती है। A main disadvantage is presence of high base fog when the film is viewed poor quality view box. यानी इसमें अपने एक ही दिक्कत आती है ब्लू बेस फिल्म में, एक डिसएडवांटेज है कि इसको अपने अगर हाई बेस यानी हाई बेस की फिल्म है तो उसमें क्या अपने को फोग आता है, यानी उसमें धुंधलापन सा जालेपन से दिखाई देते हैं। अगर उसमें अपने क्या है पुअर क्वालिटी के व्यू बॉक्स में देखते हैं, यानी येलो लाइट इमल्सन में उसको देखते हैं। अगर अपने पास क्या है व्यू बॉक्स होता है, एक तो होता है जिसमें कलर्ड लाइट होता है, एक प्लेन लाइट का होता है, जिसमें अपने यहाँ पुअर क्वालिटी वाले व्यू बॉक्स में देखते हैं तो उसमें अपने को क्या है हाई बेस वाली फिल्म में फोगिंग नजर आती है। Clear base have very low base fog and lower contrast. Continuous viewing may be pleasant for some viewers. जो क्लियर बेस की फिल्म होती है उसमें लो बेस फोग होता है, बहुत बहुत कम फोग होता है, उसमें फोग नहीं दिखा, नया के बराबर दिखाई देता है, बट उसका कॉन्ट्रास्ट क्या है लो होता है, तो उसको अपने कंटिन्यू कुछ टाइम तक भी यानी देख सकते हैं, जैसे अभी देख ली, थोड़े समय बाद किसी और ने भी देख ली, यानी उसको सम व्यूवर्स देख सकते हैं। Usually X-ray film base is given blue colour. जो अपनी एक्सरे फिल्म होती है वो ज़्यादातर कौन सी काम में ली जाती है, ब्लू कलर के काम में ली जाती है। एंड जो अपने नॉर्मल एक्सरे फिल्म काम में लेते हैं ये सारी ब्लू कलर की फिल्म होती है। नेक्स्ट है अपनी सब स्ट्रेटम यानी एडेसिव लेयर।
The substratum is a adhesive layer which sticks the emulsion layer to the base. जो अपनी सब स्ट्रेटम लेयर होती है, ये क्या होती है? एक प्रकार की एडेसिव लेयर होती है, यानी चिपचिपाहट लेयर होती है। और ये क्या करती है? इमल्सन लेयर और बेस को आपस में चिपका के रखती है। The choice of material depends on the nature of base material. Substratum यानी एडेसिव लेयर का मटेरियल किस पे डिपेंड करता है? जो अपने बेस का मटेरियल होता है उसी प्रकार से अपने क्या है, सब स्ट्रेटम लेयर का भी मटेरियल उसी का होता है। यानी जो मटेरियल अपने बेस लेयर में काम में ले रहे हैं उसी को अपने क्या है, एडेसिव लेयर में काम में लेते हैं। Usually monolayer of gelatin is used in substratum, यानी अपने क्या है, ज़्यादातर मोनोलेयर ऑफ जिलेटिन, जिलेटिन की मोनोलेयर्स काम में ली जाती है, यानी सब स्ट्रेटम लेयर में जिलेटिन के लेयर्स काम में ली जाती है। इसके बाद आती है अपनी emulsion layer. The play main role in the formation of radiograph. इसका क्या है, रेडियोग्राफ इमेज में मेन रोल इमल्सन लेयर का ही होता है। यानी यही लेयर अपनी क्या करती है, लाइट फोटोन को एब्जॉर्ब करती है और फिल्म को एक्सपोज कराने में हेल्प, यानी खुद एक्सपोज्ड होती है, इसी का मेन रोल होता है। The emulsion layer which is coated over the substratum contains light sensitive silver halides grains. Emulsion layer क्या है, सब स्ट्रेटम कंटेंट से यानी उससे कोटेड रहती है, इसको अच्छी तरह कोटेड किया जाता है। किसके द्वारा, light sensitive silver halide grains से द्वारा। जो सिल्वर हेलाइड ग्रेन्स यानी जो क्रिस्टल्स अपने काम में लेते हैं उसके द्वारा इसको अच्छी तरह यानी कंटेन किया जाता है, कोटेड किया जाता है, अच्छी तरह इसको कवर किया जाता है। और ये सिल्वर्स क्या है, लाइट सेंसिटिव होते हैं। Beside silver halide grains are typically 1 to 1.5 micrometer in diameter and contain 10 की पावर 6 टू 10 की पावर 7 सिल्वर एटम्स। जो अपने सिल्वर हेलाइड ग्रेन्स होते हैं इनकी अपने क्या है थिकनेस बताई गई है, क्या होते हैं, 1 से 1.5 माइक्रोमीटर तक इसका डायमीटर होता है। और ये क्या है, 10 की घात 6 से 10 की घात 7 सिल्वर एटम्स होते हैं। यानी एक सिल्वर हेलाइड में 10 की घात 6 से 10 की घात 7 तक सिल्वर एटम्स होते हैं।
देखो अपने सिल्वर हेलाइड ग्रेन्स हैं, एक सिल्वर हेलाइड ग्रेन में टेन की पावर सिक्स सिल्वर एटम्स होते हैं। देर आर अबाउट टेन की power nine grains present per cubic centimetre. इसमें क्या है, एक सेंटीमीटर एरिया में टेन की पावर नाइन ग्रेन्स प्रेजेंट होते हैं और एक ग्रेन्स में क्या होते हैं, टेन की पावर सिक्स सिल्वर हेलाइड्स होते हैं। ये बात याद रखना, इसको दोबारा रिपीट कर रहा हूँ। एक यानी क्यूबिक सेंटीमीटर में टेन की पावर नाइन ग्रेन्स होते हैं, ठीक है, और एक ग्रेन्स में, सिल्वर ग्रेन्स में टेन की पावर सिक्स से टेन की पावर सेवन तक सिल्वर हेलाइड्स होते हैं, सॉरी सिल्वर एटम्स होते हैं। यानी एक क्यूबिक सेंटीमीटर में टेन की पावर नाइन ग्रेन्स होंगे और एक ग्रेन्स में टेन की पावर सिक्स से टेन की पावर सेवन तक सिल्वर एटम्स होंगे। Approximately four light photon must be absorb to sensitize each grains, यानी एक ग्रेन्स के द्वारा क्या है, चार लाइट फोटोन को एब्जॉर्ब किया जाता है। इससे पहले जो अपने एक इंटेंसिफाइंग स्क्रीन लगाते हैं वो क्या करती थी, एक्सरे फोटोन को लाइट फोटोन में कन्वर्ट करती थी बहुत ज़्यादा मात्रा में। अब चार लाइट फोटोन्स को एक ग्रेन्स एब्जॉर्ब करता है और एक क्यूबिक सेंटीमीटर में कितने ग्रेन्स होते हैं, टेन की power nine grains. Among the silver halides A G B R, A G C L, A G I, silver bromide A G B R is the most used in the film emulsion. जो इसकी इमल्शन लेयर होती है इसके अंदर क्या है अपने सिल्वर हेलाइड्स जैसे ए जी बी आर हो गया, ए जी सी एल हो गया, ए जी आई हो गया, इन सिल्वर हेलाइड्स को अपने काम में लेते हैं। पर ज़्यादातर अपने क्या है, सिल्वर ब्रोमाइड ए जी बी आर को ही काम में लिया जाता है। नेक्स्ट अपनी लास्ट लेयर आती है top coat. Top coat is protective layer of gelatin applied over three emulsion layer. Top coat क्या होती है, एक प्रोटेक्टिव लेयर होती है जिलेटिन की, जिस ये क्या है पूरे इमल्शन लेयर पे अप्लाइड होती है, पूरे उसकी तरह अच्छी तरह घेर के रखती है, उसकी प्रोटेक्ट यानी उसकी प्रोटेक्शन करती है। It protects the light sensitive emulsion layer from handling damage. जो अपने लाइट सेंसिटिव इमल्शन लेयर होती है उसको कोई भी अपने हैंडल करते टाइम यानी फिल्म को पकड़ते टाइम उसमें कोई भी डैमेज वगैरह ना आए, इससे ये टॉप कोट क्या है उसको प्रोटेक्ट करता है।
देखो इसके बाद एक नोट लगा के बात बताई गई है। The thickness of the radiographic film range from 200 to 300 micrometer. जो अपने इसकी थिकनेस होती है, किसकी? रेडियोग्राफिक फ़िल्म की। रेडियोग्राफिक फ़िल्म आपने सभी ने देखी है, उसकी थिकनेस कितनी होती है? 200 से 300 माइक्रोमीटर। ये इसकी थिकनेस होती है। ये अपन ने क्या है, फ़िल्म को एक बार पूरा पढ़ लिया, अब इसका एक बार अपने रिवीजन कर लेते हैं। अपन ने क्या है यहाँ पे एक्सरे फ़िल्म के बारे में पढ़ा है। एक्सरे फ़िल्म क्या काम आती है? ये मेडिकल एक्सरे फ़िल्म होती है जिसको अपने कैप्चरिंग, डिस्प्लेइंग और स्टोरिंग करने के काम में लेते हैं। इसकी क्या है, चार लेयर्स होती है। कौन कौन सी? बेस, एडेसिव, इमल्सन लेयर और टॉप कोट। सबसे पहले अपने बात करते हैं बेस की। तो बेस लेयर किससे बनी हुई होती है? सेल्यूलोज ट्राई एसीटेट से या पॉलिस्टर से, जिसमें अपने सेल्यूलोज ट्राई एसीटेट यानी सी टी ए का यूज अपने कर रहे हैं 1924 से। और ये इमेज क्या होती है अपनी? ट्रांसपेरेंट होती है। इसके अपने एक साइड से दूसरे साइड देख सकते हैं और इसमें अपने जो भी रेडियोग्राफ अपने को इमेज प्राप्त होती है उसको अपने क्लियरली देख सकते हैं। ये इमेज क्या है? डायमेंशनल स्टेबिलिटी होती है इसमें इमेज में, ऑप्टिकल क्लियरिटी होती है, वाटरप्रूफ होती है, फ्लेक्सिबल होती है और इजीली प्रोसेस इसकी केमिकल प्रोसेस हो सकती है। ये सारे क्या फ़िल्म के एडवांटेज बताए गए हैं। अगर अपने बेस में सी टी ए यानी सेल्यूलोज ट्राई एसीटेट यूज कर रहे हैं तो उसकी थिकनेस अपनी होती है वन एट्टी माइक्रो सेंटीमीटर। और अगर अपने पॉलिस्टर यूज कर रहे हैं तो उसकी थिकनेस कितनी होगी? 160 माइक्रोन्स, सॉरी 180 माइक्रोन्स होती है और इसमें 160 माइक्रोन्स रहेगी। और अपनी ये फिल्म क्या है, कलर्ड भी हो सकती है या विदाउट कलर भी हो सकती है। और इसका एक मेन डिसएडवांटेज है कि इसको अगर अपने हाई बेस फिल्म को यूज में ले रहे हैं, अगर पुअर क्वालिटी के बॉक्स में देख रहे हैं तो इसमें क्या अपने को फोगिंग दिखाई देती है। और ज़्यादातर अपने कौन सी फिल्म काम में लेते हैं, ब्लू कलर की। इसके बाद अपने लेयर आती है सब स्टर्नम लेयर यानी सब स्ट्रेटम लेयर, इमल्सन लेयर, ये वाली इमल्सन लेयर क्या होती है, ये एक एडेसिव लेयर होती है। ये फिल्म को, सॉरी एडेसिव लेयर की बात करते हैं अपने सब स्ट्रेटम लेयर की। ये लेयर क्या करती है, देखो बेस और इमल्सन लेयर के बीच में होती है, तो ये इन दोनों को चिपका के रखने के काम में आती है, यानी ये बेस और इमल्सन लेयर को आपस में चिपका के रखती है। इसके बाद आती है अपनी इमल्सन लेयर, जिसका कि इसमें सबसे मेन रोल यानी मेन पार्ट इमल्सन लेयर ही होता है। इमल्सन लेयर क्या होता है, ये लाइट फोटोन को एब्जॉर्ब करती है। ज़्यादातर इसमें क्या अपने सिल्वर हेलाइड ग्रेन्स होते हैं, यानी ये इमल्सन लेयर पूरी कोटेड होती है किसके द्वारा? सिल्वर हेलाइड ग्रेन्स के द्वारा। एक अपने क्यूबिक सेंटीमीटर में टेन की पावर नाइन ग्रेन्स होते हैं और एक ग्रेन्स में टेन की पावर सिक्स से टेन की पावर सिल्वर, सॉरी टेन की पावर सेवन सिल्वर एटम्स होते हैं। इसको एक बार दोबारा रिवाइज करता हूँ। एक क्यूबिक सेंटीमीटर में टेन की पावर नाइन ग्रेन्स होते हैं और एक ग्रेन्स में टेन की पावर सिक्स से टेन की पावर सेवन सिल्वर एटम्स होते हैं। ज़्यादातर अपने क्या है, फिल्म ए जी बी आर यानी सिल्वर ब्रोमाइड को ही काम में ली जाती है। जो ये अपना ग्रेन्स होते हैं ये क्या करते हैं, चार लाइट फोटोन को एक ग्रेन से एब्जॉर्ब करता है। यानी जो अपने लाइट फोटोन्स फिल्म पे आते हैं उन चार लाइट फोटोन्स को एक ग्रेन्स एब्जॉर्ब कर लेगा। उसके बाद आती है अपनी टॉप कोट। टॉप कोट क्या करती है, ये एक प्रोटेक्टिव लेयर होती है जो कि जिलेटिन के द्वारा यानी इस जिलेटिन से बनी हुई होती है और ये इमल्सन लेयर को प्रोटेक्ट करती है। ये इमल्सन लेयर को कहीं से भी हार्ड यानी हैंडलिंग करते टाइम कोई भी डैमेज ना हो जाए उससे प्रोटेक्ट करती है। और अपने जो एक्सरे फिल्म की रेंज होती है यानी वो कितनी होती है, 200 से 300 माइक्रोमीटर, यानी इसकी अपने को थिकनेस बताई गई है। ये अपनी क्या एक्सरे फिल्म अपन ने पढ़ ली और इसके आगे क्या इसके जैसे करेक्टरिस्टिक्स हो गए या इसके कुछ एडवांटेज हो गए, ये अपने पढ़ेंगे नेक्स्ट क्लास में। Thank you.